स्वागत है आप सभी का हिंदी एक्सप्लेन टी पे। आज हम देखने जा रहे हैं एक अलग सी कहानी जिसके अंदर हम दो लड़के और एक लड़की को देखेंगे जिनका नज़रिया अलग है दुनिया को देखने का और वो एक दूसरे से क्या रिश्ता रखते हैं। कहानी विंटर सीजन में शुरू होती है मेन कैरेक्टर नाना से, जो कि एक टूर गाइड है और लोगों को यहाँ वहाँ छोटे छोटे गाँव में घुमाने का काम करती है चाइना के। दूसरी तरफ हम सेकंड मेन कैरेक्टर ली से मिलते हैं। ये अपने कोरियन फ्रेंड की वेडिंग अटेंड करने आया है, काफ़ी अमीर है, इसका शादी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। इसको बार बार किसी की कॉल भी आ रही होती है जो इसको ये याद दिला रहा होता है कि अपने मेंटल हॉस्पिटल में एक मीटिंग थी, आप उसको मिस कर चुके हो, आप मिस्टर ली बोल रहे हो। अब ये सब सुन के ली फ़ोन को काट देता है और फेंक देता है और सोचने लग जाता है। फिर हम मिलते हैं थर्ड कैरेक्टर से, इसका नाम हम बाद में जानेंगे। और ये एक रेस्टोरेंट चलाता है छोटा सा गांव में और खाने का सामान बेचता है। बताता है कि कोविड के बाद बिजनेस काफ़ी अच्छा चल रहा है। यहाँ नाना की बस में हम ली को भी बैठा हुआ देखते हैं। सभी टूरिस्ट होते हैं और ये लोग कोरियन विलेज देखने जा रहे हैं आज। नाना एक चेयरफुल लड़की और सबको काफी खुश रखती है। इसी टूर के दौरान ली और नाना की मुलाकात हुई थी। नाना ने बताया था कि मुझे काम करना बिल्कुल पसंद नहीं है, पर क्या करे, पैसे के लिए करना पड़ता है। कुछ देर बाद इनकी बस एक रेस्टोरेंट पर रुकती है और ली कंफ्यूज हो रहा होता है कि मैं कहाँ बैठूँ, क्या करूँ, क्योंकि उसको कुछ भी समझ नहीं आता है। नाना ने इसको खींचकर कुछ लोगों के साथ बैठा और रेस्टोरेंट के ऊपर वाले रूम में गई, जहाँ पर वही हमारा थर्ड कैरेक्टर है, इसका नाम जायो होता है और ये नाना का फ्रेंड है। जायो ने नाना से कहा कि मैं तुम्हें सौ बार पूछ चुका हूँ, मेरे साथ डेट पर चलो, डिनर पर चलो, तुम मना क्यों कर देती हो, क्या तुम्हें मेरे साथ अच्छा नहीं लगता है, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। नाना इस बार मान गई होती है डेट पर जाने के लिए। जायो इसको बहुत पसंद करता है। यहाँ पर ली खाना खाते हुए न्यूज़ देख रहा है, बार बार मेंटल हेल्थ काउंसलिंग वाले इसको कॉल करके परेशान कर रहे होते हैं, जिसको ये इग्नोर कर रहा है। यहाँ से टूरिस्ट ग्रुप एक गिफ्ट शॉप पर आता है। ली यहाँ भी परेशान परेशान घूम रहा है। नाना ने इसकी हेल्प की, इसको हनी बाय करवाया, पर ली का फोन गायब हो गया है, पूरे बस में किसी के पास नहीं है। तो नाना इसको पैसे देकर इसकी हेल्प की और एंड में ली पैसे लेकर अपने होटल में जाने लग गया। नाना चिल्लाकर बोली कि रात को तुम फ्री हो क्या? और यहाँ पर हम देखते हैं जायो को, जो कि रात को नाना का वेट कर रहा होता है रेस्टोरेंट के अंदर। यहीं पर नाना ली को साथ में लेकर आ जाती है। अब ये देख के जायो बहुत दुखी होता है। यहाँ से तुम लोग इन कैरेक्टर्स की ना फीलिंग को गौर करना जरा, देखना इनके ऊपर, इनके साथ तो क्या क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। देखो हमें नहीं पता कि हम लोग क्या कर रहे हैं अभी, हमारे एक्शन से सामने वाले को क्या इफेक्ट पड़ता है, दुख होता है, खुशी मिलती है, वो इसमें समझने और ऐसा समझाने की कोशिश की गई है कि तुम्हारे हर एक एक्शन से सामने वाले को कुछ ना कुछ ऐसा लगता है, अच्छा बुरा दुख खुशी सब कुछ, ठीक है, ओके। सब कुछ नॉर्मल रखा जायो ने, मस्ती की। नाना ने इतना ड्रिंक कर लिया कि दोनों लड़के उठाकर इसको घर लेकर आए। किचन से और ड्रिंक लेकर आई और पीकर बेहोश हो गई। फिर उठी और फिर से जायो बताता है कि मैं तो इसके घर में पहली बार आया हूँ, मुझे इससे पहले कभी लेकर ही नहीं आई थी। फिर तीनों बहुत पीते हैं और जायो लोश लव सॉन्ग गाने लग जाता है। इसका दिल टूटा है ना, क्योंकि इसको लगा था कि वो मेरे साथ डेट पर आ रही है, पर वो तो किसी दूसरे लड़के को लेकर आ गई थी। अगली सुबह ली जल्दी से उठकर एयरपोर्ट भागने लगा, क्योंकि यहाँ से एक ही फ़्लाइट पूरे दिन में जाती है। नाना ने इसको रोका और बोली कि रुक जाओ, कुछ दिन और यहीं पे हमारे साथ घूम। तीनों ने नशा उतारा, फिर घूमने निकल गए, खूब मस्ती की। शाम को जायो ने अपने रेस्टोरेंट में इनको अपने हाथों से खाना बनाकर खिलाया। कहा, मैं जैसे फ्रेंड्स को खिलाता हूँ, वैसे ही टूरिस्ट को भी खिलाता हूँ। फिर जायो को छोड़कर नाना ली को लेकर अपने अपार्टमेंट में आ जाती है और नाना इसकी गोद में आकर लेट गई। ली तो घबरा गया कि क्या हो रहा पर नाना कहाँ रुकेगी। दोनों बेड तक पहुँच गए और इनकी रात काफ़ी अच्छी रही। इनको मिले हुए अभी दो दिन भी नहीं हुए सही से। यहीं पर नाना की बॉडी पर एक स्कार है जो कि पैरों में है। नाना बताती है कि जब मैं अठारह साल की थी तब से है मेरे यह, और बातें करने लग गए। और बातें करते करते फिर से इनके अंदर फीलिंग जागी और ये जाकर फिर से दोनों रूम में शुरू हो गए। या जायो अपने काम में बिजी है और इस खुशी के साथ है कि ये अब नाना से मिल पाता है, बातें कर पाता है, तो नाना इसको पसंद करने लग जाएगी। पर नाना वहाँ पर क्या कर रही है वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। भाई को स्कूल से लेने आता है, भाई भी इसका फ़ोन छीन के कहता है कि तुम नाना को पसंद करते हो ना। जायो शर्माने लग जाता है और नाना के घर आता है तो डोर ली ने खोला। इसको देखकर जायो का फिर से दिल टूटा, बहुत दुखी हुआ कि ये इसके घर पर क्या कर रहा है। ऐसा पेन है जो कि लड़के समझ सकते हैं और मैं तुम्हें समझा नहीं सकता हूँ कभी, है ना। फिर इन्हें इवनिंग में घुमाने लेकर नाना ने आइस स्केटिंग करती लड़कियों को देखकर सैड होने लगी, क्योंकि हमें पता चलता है कि नाना पहले आइस स्केटिंग किया करती थी, तभी इसके पैर में चोट लग गई जिसकी वजह से स्कार बना हुआ है। फिर ये लोग बुक लेने चले गए, अपनी पसंद की बुक्स ली। जायो ने इन्हें काफ़ी मस्ती करवाई। फिर नाइट क्लब गए और डांस किया। डांस करते करते जायो ने नाना को किस करने का भी कोशिश किया, पर नाना ने इसको हटा दिया दूर। जायो अब ये सब सह नहीं पा रहा होता, उसको काफ़ी बुरा लग रहा है कि मैं इतना कुछ करता हूँ पर वो मेरे साथ अच्छा फील नहीं करती है। और ली बैठ कर रो रहा होता है, पता नहीं क्यों। कुछ देर बाद बाहर आकर ड्रिंक करते हैं, नूडल्स खाते हैं और अगले दिन का प्लान बनाने लग जाते हैं। घर आए तो नाना के घर के बाहर एक लड़की मिलती है इनको। इसको देखकर दोनों लड़के वापस चले जाते हैं और ये लड़की नाना की टीममेट होती है। ये अपने रिलेटिव से मिलने आई थी यहाँ पर, तो सोचा नाना को भी देख लूँ, क्योंकि नाना की मॉम और उसकी पूरी फैमिली काफ़ी टाइम से नाना को खोज रही है। ये बताती है कि हमारे कोच भी तुमको बहुत टाइम से ढूंढ रहे हैं क्योंकि तुम्हें स्केटिंग करने के लिए बुला रहे हैं। नाना पहले स्केटिंग किया करती थी और इसके पैर में चोट लगने के बाद ये सबसे भागती फिर रही है और यहाँ पर आकर ये काम करती है जो कि इसको बिल्कुल पसंद नहीं है, यानी टूर गाइड का। जायो ली को अपने होटल में छोड़ने आया हो। जायो ली के इसके होटल में छोड़ने आया है। जाने लगा तो ली बोला कि अंदर चलोगे क्या? फिर दोनों रूम में आ जाते हैं। ली तो थक गया था पूरी रात से, इस वजह से सो जाता है और कुछ देर आराम करने के बाद जायो दोनों को लेकर माउंटेन की ओर निकल जाता है। रास्ता लंबा है, नाना तो रात की थकी हुई है तो सो जाती है, पर जायो नहीं सो सकता। बातें करते करते इवनिंग हो गई और बॉर्डर क्रॉस करके रात को ये लोग होटल में रुकते हैं। यहाँ पर तीनों ने खूब मजे किए और अगली सुबह माउंटेन के लिए निकल गए। वेदर बहुत ख़राब है पर तीनों गए। व्यू तो काफ़ी अच्छा है पर वेदर ख़राब हो रहा होता है, इन्हें जल्दी वापस भी आना होगा तो तीनों वापस निकलने लग जाते हैं। ली रुक गया। वो गिरते हुए स्नो को देख रहा है और सोच रहा है कि मेरी लाइफ में क्या हो रहा है और जाने लग गया एज पर। तभी पीछे से जायो चिल्लाया कि नाना डेंजर में। ली भागा उसकी तरफ तो देखा सामने एक बियर है। नाना उसके पास जा रही होती है, जाकर बैठ गई। बियर ने इसको सूंघा और चुपचाप चला गया। अगली सुबह जायो नाना के अपार्टमेंट में सोकर उठता है। ये जल्दी उठ गया है, काफ़ी सुबह है, तो देखता है कि नाना और ली एक ही बेड पर साथ में सो रहे होते हैं। अभी देखकर इसको कैसा फील हुआ मैं बता नहीं सकता हूँ, बहुत दुखी होता है और उठकर जाने लग जाता है। तभी पीछे से नाना आती है और ये समझ गई होती है कि कैसा लग रहा है। अभी जब तुझे पता था कि उसको बुरा फील हो सकता है तो उसके सामने ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। इसके पास आकर इसको पकड़ कर कहती है कि मैं जानती हूँ तुम्हें कैसा लगा, सॉरी, और उसके लिप पर किस करती है। पर अब जायो का कुछ भी इंटरेस्ट नहीं होता है इसके अंदर। जायो बोलने की बहुत कोशिश करता है, उसके लिप भी हिल रहे होते हैं पर कुछ बोल नहीं पा रहा है, क्योंकि उसने इस लड़की के लिए इस जगह पर रहना शुरू किया था, उसके लिए सारी चीज़ें करता था, पर वही हम्म, कुछ देर बाद ली की आंखें खुली और नाना के पास गया। नाना नहा रही थी, उसने अपने पास आने से इसको मना किया और अब इसके जाने का टाइम हो गया, यानी कि ली के। ली जाते जाते अपनी वॉच को नाना को गिफ्ट दे गया। जायो घर में है, इसको अब यहाँ नहीं रहना है, तो सामान को पैक करके बाइक पर बांध कर निकल जाता है। इसे नहीं पता कि क्या करना है लाइफ, क्योंकि जायो एक ऐसा आदमी था जिसने एक लड़की के पीछे यहाँ पर रहना शुरू किया, काम किया और इस उम्मीद में था कि वो एक दिन इसको अपना लेगी, और उसके पीछे इसने पूरी लाइफ निकाल दी यहाँ पर। पर अब वो समझ गया है कि यहाँ पर रहने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो लड़की इसको कभी भी नहीं मिल सकती है। अपने सामान को पैक करता है और सिटी की तरफ जाने लग जाता है, क्योंकि हमें दिखाया गया इस फिल्म के अंदर कि इसे कई बार पूछा गया कि तुम इस गांव में इस बर्फीले जगह पे क्यों रहते हो, ना तो यहाँ पर पैसे कमा सकते हो तुम अच्छे से, ना ही कुछ होता है, फिर भी तुम यहाँ पर रहते हो, काफ़ी कम टूरिस्ट आया करते हैं, और ये रीज़न कुछ और देकर टाल दिया करता था, जबकि इसका मेन रीज़न नाना ही हुआ करती थी। अब ये जा रहा है, ये तो एक बार को ये भी सोच लेता है कि मैं ट्रक के सामने आकर अपनी जान दे दूँ, पर बीच में रुक जाता है और यहाँ से स्माइल करते हुए आगे बढ़ गया। नाना ने भी अपने सपनों को भूला नहीं, वो स्केटिंग करने के सपने देखा करती थी और इसका प्यार था जो स्केटिंग में। फिर अपनी फैमिली से भी बातें करती है और ओल्ड स्केटिंग शूज़ हमें निकालते हुए फिल्म के एंड में नजर आती है और फिर अपने ड्रीम में लग जाती है। और ली जो था वो अपने वापस कंट्री चला गया जहाँ से वो आया था, और इस तरह से फिल्म ख़त्म हो जाती है। देखो जो अपने तीनों कैरेक्टर्स है ना, तुम्हें लग रहा होगा क्या कर रहे थे, मैं तुम्हें बताता हूँ। जो अपना पहला कैरेक्टर ली था उसको मेंटल इशू थे, मतलब उसको ऐसा मतलब डिप्रेस था, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता था। उसने हॉस्पिटल के अंदर अपनी ऐसे मीटिंग वीटिंग फिक्स करवाई थी, बट उसको छोड़कर वो यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आया तो उसकी लाइफ में नई नई चीज़ें होने लगी, क्योंकि कहते हैं ना लोग कि अगर तुम परेशान हो या तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं चल रहा तो कुछ दिनों के लिए वहाँ से कहीं और चले जाओ, माहौल बदलेगा, लोग बदलेंगे, तो हो सकता है तुम्हारी ज़िंदगी में थोड़ी बहुत खुशियाँ आएँ, थोड़ा बहुत मूड चेंज हो जाए। तो कुछ वैसा ही उसका था, है ना। वो भी टूर गाइड के साथ बस में टहलने निकला था और उसको मिल गई नाना, और नाना ने जो उसके साथ किया और वो जो सारी चीज़ें, उससे ली को कहीं ना कहीं अच्छा फील होने लग गया था। और अब नाना की बात कर ले तो वो बचपन से स्केटिंग करना चाहती थी और उसके पैर में चोट लगी थी, जिस वजह से उसने स्केटिंग छोड़ दी थी और वो टूर गाइड का काम करने लग गई थी। और वो यहीं पर कुछ टाइम पहले ही, कुछ साल पहले ही जायो से मिली थी।
पर उसको जायो में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था। और ऐसा नहीं है कि उसका उन सब चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं था, उसका जस्ट जायो में इंटरेस्ट नहीं था। और जब उसको ली मिला तो उसने ली के साथ वो सब किया। बट जायो जो था वो इसके साथ रहना चाहता था उसी तरीके से, ठीक है। जायो यहाँ पर चाहता तो वो सिटी में जाकर अच्छी नौकरी कर सकता था, क्योंकि जो यहाँ पर विलेज था जहाँ पर ये लोग रहा करते थे ना, बहुत बर्फीला एरिया था। यहाँ पर कभी कभार कुछ ही टूरिस्ट लोग आया करते थे घूमने के लिए, जो कि उसके रेस्टोरेंट में खाना खाते थे और उसी से उसकी कमाई होती थी। हालांकि वहाँ पर वो बिल्कुल भी ज़्यादा पैसे कमा नहीं पाता था और वो यहीं का यहीं पर रह रहा था। ली ने एक बार इसे पूछा भी था कि तुम बाहर क्यों नहीं जाते हो, तुम्हें बाहर निकलना चाहिए, क्या है यहाँ पर। तो जायो ने बात को टाल दिया था। वो नाना की उम्मीद में था कि नाना एक दिन उसकी हो जाएगी और उसने अपना सब कुछ छोड़कर, अपनी लाइफ को भी छोड़कर उसके साथ मतलब रहने की प्लानिंग की थी। बट जब उसने नाना को देखा किसी और के साथ, यानी ली के साथ, तो उसका बिल्कुल ऐसा टूट गया अंदर से। और फिर उसने सोच लिया कि यहाँ पर लाइफ ख़राब करने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो मुझे वहाँ से निकल जाना चाहिए। और इसी वजह से वो एंड में अपने सामान को पैक करके सिटी की तरफ जा रहा होता अपनी बाइक पर बैठकर, जिससे मैं बताने की कोशिश की गई है कि देखो अगर तुम किसी इंसान के पीछे पड़ रहे हो, हाथ धोकर या कुछ भी कर रहे हो, और अगर वो तुम्हें वैल्यू नहीं दे रहा अपनी लाइफ के अंदर, तो मतलब तो नहीं दे रहा, तो भाई निकल लो वहाँ से, इसी में तुम्हारी भलाई रहती है। अपना देखो ना यार, क्यों किसी के पीछे से कुत्ते बन के घूमते रहोगे, है ना, ऐसा नहीं होता ना। तो इसी वजह से हमें इसमें बताया गया है कि छोड़ो उसको, अपनी लाइफ को देखो। और सबसे जो एंडिंग अच्छी हुई वो जायो की हुई अगर देखा जाए तो, क्योंकि जायो अब खुश है और वो अपनी लाइफ को देख सकता है, ठीक है, ना कि वो उस बर्फीले एक दुकान के अंदर बैठ के नाना का इंतज़ार करेगा कि उसकी बस कब मेरी शॉप पर आएगी, मैं उससे बात कब करूँगा, उसके साथ सिगरेट कब पीऊँगा, या उसके साथ मैं डिनर पे कब जाऊँगा, वो मुझे अपनाएगी कब, उसके साथ मैं कब सो पाऊँगा, उसके साथ मैं शादी कब कर पाऊँगा। नहीं, ये सब वो नहीं सोचता है, नहीं सोचता वो। अब वो बाइक पे निकल चुका है तो वो नहीं सोचेगा अभी, और ये भी अपने सपने को शायद हो सकता पूरा कर लेगी। ओके, वीडियो अच्छी लगी वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलता हूँ तब तक के लिए बाय।